हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका फिर से मेरे चैनल पर। और आज मैं आपको बताऊंगा कि आप अपनी 202 की रेलिंग को जंग लगने से कैसे बचा सकते हैं और क्या कारण है जो उसमें जंग लगता है। वीडियो पूरा देखिएगा। और बोलते हैं कि 202 बाहर नहीं लगा सकते, आप लगा सकते हो उसको भी बाहर। अब आप ये देखिए, ये सामने दिख रहा है आपको, ये ये नट टूट के इसी में फंस चुका है और ये पाइप बाहर आ चुके हैं और इनके जो बॉल होती है वो गिर चुकी है, खो गई है वो, ठीक है। उसका क्या रीज़न हुआ और किस वजह से ये बॉल गिरी है, तो आज तक आपको किसी ने नहीं बताया होगा। और जंग क्यों लगता है रेलिंग में, हमेशा 202 के डंडों में ही क्यों जंग लगता है, तो मैं वो अब बताऊंगा आपको, ठीक है। अब आप देखिए, ये बॉल लगी है सामने, इस बॉल में ये जो नट होता है ये लोहे का नट होता है। तो जब इसमें पानी गिरता है तो इस लोहे के नट के ज़रिए से ही पानी पूरा नीचे जाता है और वो पूरा उसको लाल कर देता है। और ये देखिए, इनके चूड़ियाँ भी ख़त्म हो जाती हैं कुछ साल बाद, तो चूड़ियाँ ख़त्म होने के बाद तो ये नट बाहर निकल जाते हैं और उसके बाद ये कंचा खो जाता है और ये रेलिंग बेकार हो जाती है। तो अगर इस चीज़ से आपको बचना है तो इसमें हमेशा 304 का कंचा लगाएं। 202 की रेलिंग में 304 का कंचा अगर आप लगाते हो, आपको तीन रुपये महंगा पड़ेगा वो। ये छः रुपये का है तो वो नौ या दस रुपये का होगा। इसको आप बॉल भी बोल सकते हैं, एक इंची बॉल होती है ये। तो ज़रूरी नहीं है आप 304 की रेलिंग लगाओ, 202 की रेलिंग लगाओ, बस उसमें आप ये जो बॉल होती है ये लगा दो आप दो तीन सौ चार की। 304 की रेलिंग लगाने की ज़रूरत ही नहीं आपको, पैसे भी बचेंगे आपके और माल भी सही मिलेगा आपको और रेलिंग भी आपकी अच्छी लग जाएगी। और दोस्तों, माल हमेशा 18 गेज और 16 गेज का ही लगवाना चाहिए। 20 गेज का माल हल्का होता है, उसे कभी नहीं लगवाना चाहिए, उसमें हमेशा शिकायत आती है। दोस्तों 304 की बॉल मैं इसलिए बोल रहा हूँ आपको लगाने के लिए क्योंकि जो ये नट होता है इसमें होता है 202 में लोहे का, और जो 304 की बॉल होती है उसमें नट भी एसएस का होता है और बॉल भी एसएस की होती है, इसलिए उसमें कभी जंग नहीं लगता। तो दोस्तों, अगर आप अपने घर में 202 की रेलिंग लगा रहे हो तो आप भी अपने 202 की रेलिंग में 304 के कंचे लगवा के रेलिंग की लाइफ बढ़ा सकते हैं। तो I hope कि आपको वीडियो अच्छी लगी होगी। वीडियो अच्छी लगी तो लाइक ज़रूर करिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन ज़रूर प्रेस करिएगा। धन्यवाद।